अच्छा, बुनियादी तौर पे ना एक चीज़ है कि जैसे आपके घर में डीबी बॉक्स लगा होता है ना, और उससे निकल के सारे घर में तारें फैल रही होती हैं, ठीक है ना, वो सारी वायरिंग हुई होती है और फिर उससे सारा कुछ चल रहा होता है। सिमिलरली ये जो नर्वस सिस्टम है ना, इसका डीबी बॉक्स आपका ब्रेन है, ठीक है, और वहाँ से ये सारी तारें निकल के आपकी बॉडी में फैल रही हैं और करंट जितना है ना वो ये आपकी नर्व्स लेके जा रही हैं। कुछ काम ये नर्व्स आपकी बॉडी में कर रही हैं जो वॉलंटरीली हो रहे हैं, कुछ इनवॉलंटरी चीज़ें हैं जो हो रही हैं, और यानी कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आप खुद करते हो, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपकी बॉडी कर देती है, आपको पता भी नहीं होता। वो नर्व्स के थ्रू, ब्रेन सिग्नल्स के थ्रू सारा काम हो रहा होता है। अब जो ये होता है ना कि चाहे वो sciatic nerve में कोई पेन है या टी सिक्स में कोई पेन है या वेगस नर्व में कोई पेन है या जैसे मुझे अभी ट्राइजेमिनल नर्व में पेन हुआ, तो ये जितनी भी ये आपको पेन्स होती हैं इस तरह की, उनमें कोई एक रीज़न नहीं है, ज़रूरी नहीं है कि अब एक बीमारी होती है डीमाइलिनेशन। डीमाइलिनेशन डिजीज़ ये है कि आपका जो माइलिन है ना, जो जिस तरह तारों के ऊपर इंसुलेशन होती है ना, इसी तरह से आपकी नर्व्स के ऊपर भी एक इंसुलेशन होती है, एक कवरिंग होती है, एक कोटिंग होती है। वो कोटिंग उतरना शुरू हो जाती है तो उसको बोलते हैं डीमाइलिनेशन डिजीज़। एक वजह वो हो सकती है, अगर कोटिंग उतरना शुरू हो जाए तो बहुत शदीद पेन होने लग जाती है नर्व्स के अंदर। इसी तरह से ये जो जिस तरह मैंने इसमें आपको बताया कि herniated disc, अगर herniated disc हो सकती है या कुछ लोगों को बल्जिंग डिस्क का इशू होता है, डिस्क के दरमियान में आ जाती है, जैसे मेरे टी सिक्स और वेगस नर्व का इस तरह का सिमिलर इशू हुआ था। तो मल्टीपल कॉजेज़ हैं, कोई भी वजह हो सकती है। आपकी बॉडी के इतने सारे कॉम्प्लिकेटेड फीचर्स हैं, कहीं से भी कोई ऊंच नीच हो सकती है। तो और नर्व्स का ये हिसाब है कि क्योंकि ये मल्टीपल टास्क कर रही होती है नर्व्स जो है ना, अब जैसे वेगस नर्व जो है वो आपके सारे ये जो आपका डाइजेस्टिव ट्रैक्ट है इसके लिए भी वो काम करती है, और दूसरा यही वेगस नर्व जो है ये आपको, ये आपके जो लेफ्ट आर्म की आपकी फिंगर्स तक जो आपके सेंसेशन है वो उसको भी सारा कंट्रोल कर रही होती है, चेस्ट को, बैक को, लेफ्ट साइड को। तो वो जब मुझे इसमें इशू आया ना, तो क्या हुआ कि मुझे ये वाला ना जो मेरा डाइजेस्टिव ट्रैक्ट है ना, इसके अंदर इशू आना शुरू हो गया कि वो एसिडिटी बढ़ना शुरू हो गई उसके अंदर, एसोफेगस के अंदर, और यानी जो एसिड रिफ्लक्स हो जाता था तो एसोफेगस में आ जाता था एसिड। तो वो शुरू में हुआ, उसको तो चलो मैंने कंट्रोल कर लिया नेचुरल चीज़ों के साथ। तो अब जिसको बंदे को नहीं पता कि ये मुझे क्यों हो रहा है, तो उसके लिए फिर ये मामलात बढ़ जाते हैं। उसको यही लगता है मुझे कोई डाइजेशन का इशू है, लेकिन जब मैंने बेसिक इशू जो मेरा नर्व का था उसको मैंने जैसे रिजॉल्व किया तो मेरा ये वाला इशू फ़ौरन ठीक हो गया। अच्छा, जो sciatica का जो नॉर्मल ट्रीटमेंट है ना, जो सारे मुल्कों में होता है यूजुअली, एक्सरसाइजेज से लोग कोशिश करते हैं इसको कंट्रोल कर लिया जाए, ख़ास तौर पे स्ट्रेचिंग अगर प्रॉपर की जाए कि जिससे जो नर्व है वो अपनी जगह पे आ जाए, तो उससे ये कुछ अरसे की एक्सरसाइज से, स्ट्रेचिंग से ये ठीक हो जाती है। तो दूसरी चीज़ जो है ना वो हीट पैड्स या कोल्ड पैड्स, तो वो रखते हैं उस जगह पे जहाँ पे आपको पेन होती है उस नर्व की वजह से। तो जिस बंदे को होती है ये पेन, अगर होना शुरू, एक चीज़ तो होती है कि आपको मूवमेंट से पेन हो रही है ना, कोई स्पेसिफिक मूवमेंट है जिससे पेन हो रही है, लेकिन अगर sciatica न की जो नर्व की जो शायटिक नर्व की अगर पोजीशन ऐसी है दब जाने की कि वो हर आपकी मूवमेंट पे ही खिंचना शुरू हो गई है, तो फिर वो बहुत शदीद पेनफुल चीज़ होती है। कोई भी नर्व वाली पेन है, क्योंकि मैं खुद नर्व की पेन से गुजरा हुआ हूँ, तो नर्व वाली कोई भी पेन है ना, वो नॉर्मल जो मसल पेन है या बोन पेन है उनसे बहुत ज़्यादा वो तकलीफ देह पेन होती है नर्व्स की। तो जो पेशेंट है ना वो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में होता है। तो पाकिस्तान के अंदर ना वो इतना लंबा प्रोसीजर के यार वो पहले एक्सरसाइजेज होंगी या हीट पैड से थेरेपी दी जाएगी, उसकी बजाय ना डॉक्टर्स क्या करते हैं कि वो मोस्टली पेन किलर्स देते हैं। तो पेन किलर्स में आपको पता है एसिटामिनोफेन जो है हमारी, जो न्यूब्रॉल फोर्ट है या ये जो पैरासीटामोल जो हमारे यहाँ पे ब्रांड है, पैरासीटामोल जो है वो यहाँ की सबसे ज़्यादा कॉमनली यूज्ड आपकी पेन रिलीवर है, तो वही इसमें भी सबसे ज़्यादा दी। अच्छा, फिर आ जाते हैं कि इसका इलाज अगर प्रॉपर देखा जाए तो वो एक सर्जरी होती है, उसका नाम होता है माइक्रो डायसेक्टोनॉमी।
वो अगर आप करवा लें एक दफ़ा, तो हमारे मुल्क में तो इतनी कॉमन नहीं है, लेकिन जो अच्छे जहाँ पे हेल्थ केयर सिस्टम्स हैं वहाँ पे ये कॉमन चीज़ है कि sciatica pain के लिए ये माइक्रोडिसेक्टोमी करवा लेते हैं एक बार, तो दोबारा वो ना आपका मसला कभी नहीं आता, एक बार वो प्रॉपर हल हो जाता है। तो लेकिन हाँ, ये सिर्फ उस सूरत में काम करती है अगर आपको यही जो डिस्क हर्निएशन का इशू है ना, लंबर डिस्क जिसको बोलते हैं या herniated disc बोलते हैं, अगर उसी वजह से आपको साइटिक पेन हुई है, आपकी sciatica nerve उसी वजह से पिंच हुई है, बोन ग्रोथ नहीं है या और कोई इश्यूज नहीं है, तो फिर जो है ना ये आपकी माइक्रोडिसेक्टोमी जो है ये बहुत अच्छी तरह से ट्रीट कर देती है उसको एक बार।